Hello friends, welcome to my channel. आज हम यहाँ पर paneer tikka करी बनाने जा रहे हैं। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटे नुमा निशान आता है उसे ज़रूर दबाएं। उससे क्या होता है, जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता है। तो देख लेते हैं किन चीज़ों की यहाँ पे हमें ज़रूरत होगी। तो 200 ग्राम मैंने यहाँ पर पनीर लिया है, तीन मैंने यहाँ पे टमाटर लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च। साथ में यहाँ पे तीन से चार चम्मच बेसन, तीन चम्मच सरसों का तेल, हरा धनिया पत्ता, आधा कप दही, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी, जीरा और थोड़ा सा गरम मसाला। अगर आप यहाँ पे गार्लिक जिंजर पेस्ट यूज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। सबसे पहले जो पनीर है इसे हम स्लाइस में कट करेंगे। तो ऐसे पनीर को बीच में से कट किया और फिर ऐसे क्यूब्स में ऐसे कट कर लेंगे। ना ही बहुत ज़्यादा छोटा इसे कट करना है और ना ही बहुत ज़्यादा बड़े पीस में। तो पनीर कट होने के बाद एक बॉल के अंदर हम बेसन डाल देंगे। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे बेसन डाल दिया। उसके बाद इसमें डाल देंगे चुटकी भर नमक और साथ में हम इसमें डालेंगे दो पिंच हल्दी पाउडर। अब साथ में जो हमने फेंटा हुआ यहाँ पे दही लिया है इसे डालकर और इसका घोल बना लेंगे। इस घोल को हमें बहुत ज़्यादा ठीक नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला करना है। अब जैसे ही घोल तैयार हो जाए उसमें ये जो पनीर के क्यूब्स हमने कट करके रखे हैं इन्हें डाल देंगे और एक बार इसे ऐसे मिक्स कर लेंगे जिससे कि पनीर के ऊपर बेसन की कोटिंग अच्छे से हो जाए। तो आप देख पा रहे होंगे अच्छे से कोटिंग हो गई है। तो इसे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तब तक हम टमाटर का पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो टमाटर को ऐसे कट करेंगे, बड़ा बड़ा ही हमें यहाँ पे कट करना है क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। और इसका पेस्ट बना लिया है मैंने। अब एक पैन को गैस पे रखेंगे, इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। लगभग दो चम्मच मैंने यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने पे जो पनीर हमने फ्रिज में रखा था उसे लगभग पंद्रह मिनट तक मैंने रखा है और उसके बाद बाहर निकाल कर और इसके जो क्यूब्स हैं इन्हें ऐसे गर्म तेल में रखेंगे। आंच को धीमा कर देंगे और एक एक करके सभी क्यूब्स को हम गरम तेल में रख देंगे और लगभग दो से तीन मिनट तक इसे ऐसे ही एक साइड से पकने देंगे। तो धीमी आंच पे लगभग दो से तीन मिनट पकाना है। उसके बाद ऐसे फॉर्क से या फिर चम्मच से आप इसे ऐसे पलट दें। तो ये मैंने इसे ऐसे पलट दिया। आप देख सकते हैं एक साइड से अच्छे से ये पक चुका है, तो दूसरे साइड से भी हमें ऐसे ही इसे पकाना है।
तो एक एक करके सभी को पलट दिया है मैंने और दूसरे साइड से भी लगभग दो से तीन मिनट तक इसे ऐसे ही धीमी आंच पे पका लेंगे। तो मैंने इसे लगभग दो से तीन मिनट पकाया है। उसके बाद आप देख सकते हैं दूसरे साइड से भी अच्छे से पक गया है। तो बस अब इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे और इसके अंदर जो ऑयल है इसमें दो चम्मच बेसन डालकर और इसे भून लेंगे। बेसन को ऐसे चलाते हुए भून लेंगे। जैसे इसे अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो हम इसे बाहर निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई को गैस पे रखेंगे, इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तेल गर्म होने पे जीरा डाल दें। अगर आप यहाँ पे लहसुन और प्याज यूज करते हैं तो जीरा डालने के बाद कटा हुआ प्याज डाल दें और लहसुन भी डाल दें। मैं यहाँ पे हरी मिर्च डाल रही हूँ, तो दो हरी मिर्च को मैंने बारीक कट करके डाल दिया है और साथ में यहाँ पे डाल दिया है एक इंच अदरक लिया था उसका पेस्ट। आप चाहे तो यहाँ पे गार्लिक जिंजर पेस्ट का भी यूज कर सकते हैं। और उसके बाद इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, साथ में डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप यहाँ पे लाल मिर्च का भी यूज कर सकते हैं। टमाटर का पेस्ट जो हमने बना के तैयार किया था उसे भी डाल देंगे। जब भी आप कश्मीरी लाल मिर्च को डालें तो आंच को धीमा करके ही डालें, क्योंकि सूखे मसाले ऑयल में डालते हैं तो वो बहुत जल्दी जल जाते हैं। टमाटर डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। मसालों को हमें थोड़ी देर के लिए भूनना है। paneer tikka का जो कलर होता है वो बिल्कुल रेड होता है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है। साथ में डाल देंगे यहाँ पे भुना हुआ बेसन और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें लगभग आधा कप पानी डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद हमें मसाले को अच्छे से पकाना है। तो मसाले को मैंने यहाँ पका लिया है। उसके बाद जो हमने paneer tikka यहाँ पे बना के रखे हैं इन्हें एक एक करके और इस ग्रेवी के अंदर डाल देंगे। ग्रेवी को हमें अच्छे से पकाना है, नहीं तो जो सब्जी का स्वाद है वो अच्छा नहीं आता है। सभी paneer tikka को मैंने इसमें डाल दिया है और अच्छी तरह से मिला दिया है। आप देख पा रहे होंगे इस paneer tikka का कलर कितना अच्छा आया है। तो बस मिक्स करने के बाद इसे कवर करके और दो से तीन मिनट पका लेंगे।
लगभग तीन मिनट तक मैंने इसे पकाया है और आप देख पा रहे होंगे कि हमारी जो paneer tikka करी है, ये अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको को ये थोड़ा पतला चाहिए तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी डालकर और पका लें। तो ये बन के रेडी है। बस इसमें डाल देंगे गरम मसाला और इसे भी मिक्स कर देंगे और इसे लगभग एक मिनट तक पका लेंगे। एक मिनट बाद हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया पत्ता और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी paneer tikka करी बनकर रेडी है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। इस paneer tikka करी को आप रोटी, चपाती, पराठा किसी के भी साथ में सर्व कर सकते हैं। मैसी रोटी के साथ में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बड़ा स्वादिष्ट लगता है और इसे बनाना बहुत आसान है। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का निशान आता है उसे ज़रूर प्रेस करें। उससे क्या होता है, जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता है। कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताएँ कि रेसिपी कैसी लगी। आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।